तो मेनली जो हमारा 2020 और 21 रहा है, है ना, बहुत खतरनाक रहा है, और 2022 भी अब आने ही वाला है, like after five to seven days, है ना। सो यार मैं मतलब आप लोगों ने मेरे से शेयर करा, मैंने उन्हीं पॉइंट्स का एक लिस्ट बनाया और मैंने ये देखा कि 2020 और 21 में हमने क्या सीखा। लाइक वो बहुत मैटर करता है काव्या जी मेरे हिसाब से, है ना। लाइक ये जो लास्ट के टू इयर्स थे ना, हम सभी की लाइफ चेंजिंग एक्सपीरियंस रहा है इन सब में। या तो कोई जीवन में बड़ा है, या कोई जीवन में बहुत ज़्यादा गिरा है, या कोई जीवन में कांस्टेंट रहा है। हालांकि कांस्टेंट बहुत कम लोग रहे हैं मेरे ख्याल से, Rakshit if I am not wrong, है ना। तो सबसे पहला जो चीज़ है वो मैंने देखा, आप लोगों ने शेयर करा मेरे साथ कि patience, like what we have learn from this period of over two years, patience, धैर्य रखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एक हम अपन लोगों के लिए यार। क्योंकि आप लोग देखें ना तो 2020 से पहले हमारी लाइफ बहुत फास्ट थी। आप लोग याद करके देखो वो लाइफ बहुत हेक्टिक सा शेड्यूल था। सुबह उठना है, स्कूल जाना है, शाम को आना है, ट्यूशन जाना है, शाम को जाना है, खेलना है, फटाफट से रात को होमवर्क करना है, सुबह उठना है, स्कूल जाना है। संडे आ गया, पता नहीं चला, संडे के बाद सैटरडे आता था, फिर ये वो पूरा वीक खत्म। समर हॉलीडे, समर हॉलीडेज में कहीं चले गए तो ठीक है, नहीं तो कोई कोचिंग ज्वाइन कर लिखा, ये क्लास खत्म, वो क्लास खत्म, वो क्लास और खत्म, सब कुछ खत्म। इतनी फास्ट चल रही थी लिटरली हमारी लाइफ। और जो ये लास्ट के दो साल थे उसमें हमने बहुत ज़्यादा स्लोली वर्क करा हर चीज़ में, जो भी अपन के रेस्पेक्टिव फील्ड है। बट काव्या उतना नहीं है जितना पहले था यार, ठीक है ना। तो पेशेंस सबसे इंपॉर्टेंट है, जो कि अपन का पहला पॉइंट है। सेकंड पॉइंट है कि अपन को डाइट पर बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है यार। लाइक हेल्दी डाइट खाने के खाएंगे तो अपन का शरीर बढ़िया होगा, है ना। और शरीर बढ़िया होगा तो स्वास्थ्य बढ़िया होगा, स्वास्थ्य बढ़िया होगा तो दिनचर्या बड़ा होगा, बढ़िया होगा और जीवन बढ़िया होगा। और हेल्दी डाइट के साथ साथ हमने एक और चीज सीखी कि यार कुछ ना कुछ physical activity is must for a person to remain active, है ना। Like if I am not wrong, जल्दी बताइएगा यार, मैं कुछ गलत बोल रहा हूं क्या हर्षित बा? नहीं ना भैया, हमें कुछ ना कुछ physical activity, either you can go for cricket, badminton, running, exercise, जो भी आपको पसंद हो करिए, है ना। आपका थोड़ा like body workout is must for your healthy lifestyle, like जो मैंने देखा है।
ठीक है। नेक्स्ट इज मेंटल हेल्थ, जो कि जनरली हमारे भारतवर्ष में तो जीवन में कभी ध्यान ही नहीं दिया गया, मुझे लग रहा है इस बीमारी के ऊपर। बहुत सारे बच्चे होते हैं, बहुत सारे जनरली लाइक टीनेजर्स होते हैं या बड़े लोग भी होते हैं जो कि मानसिक तौर पर थोड़ा सा बिगड़ जाता है काम, हालांकि वो सुधर भी जाता है बहुत इजीली, क्योंकि वो सेल्फ कंट्रोल्ड चीज़ होती है Devjani ji, I think if I am not wrong, है ना Kavya, that is totally self controlled, है ना। आप कंट्रोल कर सकते हो अपने आप को तो आप बेहतर बना सकते हो, नहीं तो आप, है ना। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो रक्षित ने ये पॉइंट कहा, ह्यूमैनिटी, लाइक डेफिनेटली यार, one of the best point that we have learned over the period of two years, last two years, कि अगर आप लोगों के अंदर इंसानियत है, हेल्प करो, अच्छे रहो, खुश रहो, अपनी तरफ से सदैव बेहतर करने का प्रयास करो, बाकी रेस्पॉन्स में क्या आता है वो तो हम प्रेडिक्ट कर नहीं सकते हैं लाइफ का। मेरी बात सही है, है ना रक्षित जी? तो humanity is one of the key point. Like दो पॉइंट, दो तीन, तीन पॉइंट अभी तक अपन ने मेनली डिस्कस करे हैं, patience, physical fitness and humanity, जो कि सबसे तीन बेसिक इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं दैट वी हैव लर्नड पिछले दो सालों के अंतरकाल में, है ना भाई? मेरी बात सही है? और एक और चीज़ सीखा है कि जीवन में छोटे-छोटे कम रिसोर्सेज में भी खुश रहने का प्रयास, क्योंकि आपने देखा है कि कोविड ने अमीरों को भी लपेटा है, गरीबों को लपेटा है, मिडल क्लास तो बना ही लपेटने के लिए है। <laughs> अपन मिडल क्लास तो बने ही इसके लिए है ना। तो so we can't blame Covid for this, but what we can do from these thing is we can learn something valuable, है ना। कुछ अच्छी चीज़ें अपन जीवन में अप्लाई कर सकते हैं, उन संस्कारों को ला सकते हैं, ठीक है। और जो फ्यूचर को लेके मेरे को आप लोगों ने बात कही कि फ्यूचर का ये है कि like we should always be moving in our lives, है ना, ठीक है ना, क्लियर है। लाइक uh, आपको जीवन में चलते रहना है हर्षित। लाइक एक बहुत बढ़िया कोट था जो कि मैंने नेट पर पढ़ा था, आप उड़ो, आप उड़ नहीं सकते हो तो दौड़ो, दौड़ नहीं सकते हो तो चलो, चल नहीं सकते हो तो रेंगो। Like if you can't fly run, if you can't run walk, if you can't walk then crawl, but always keep moving. सदैव आगे बढ़ते रहो, कैसे भी बढ़ो, कितनी भी बुरी हालत में बढ़ो, but never ever try to quit, हार मत मानो कभी भी। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कुछ बातें थी।
करो शिल्पी जी, कुछ तो करो यार, at least try your best. Yes Neha. तो ये बहुत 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 वैल्यूएबल चीज़ें थी जो मेरे को लगा कि हमने सीखी है लास्ट टू इयर्स के पीरियड से। एंड होपफुली हम लोग लाइक कोविड आगे ना ही आए तो ज़्यादा बेटर है, बट अगर ऐसा होता भी है then we should be prepared, pre prepared for all all of this, है ना। लाइक पहले से हमें तैयार रहना है, सक्षम रहना है, कैपेबल रहना है to fight this like whatever the natural consequences that are happening in all over the world यार। ठीक है, ओके। तो ये काफ़ी सही पॉइंट्स थे।